आप सभी लोगों को मालूम होगा कि जिस तरह से आप लोग यूपीएससी देखते हैं ना, इसी तरह से आपने देखा होगा कि आपके जो स्टेट हैं, राज्य हैं, ये भी अपना स्टेट पीसीएस करवाते रहते हैं। तो आज की ये न्यूज आप बता दूँ कि BPSC की तैयारी करने वाले, बिहार पीसीएस की तैयारी करने वाले जो भी विद्यार्थी हैं, जो अभी अभ्यर्थी हैं, उनके लिए बड़ी खुशखबरी है। और आप सभी जानते हैं कि जब तक आपकी एग्जाम डेट नहीं आ जाती है और admit card का मालूम नहीं चल जाता है, आप लोगों का परीक्षा में मन भी नहीं लगता है। आप लोगों को लगता है पता नहीं कब एग्जाम होगा, लेकिन जब डेट निर्धारित हो जाती है और admit card के बारे में मालूम चल जाता है तो मुझे लगता है कि और अच्छे से आप लोग मेहनत करने लगते हैं। तो एक बार आप लोग बिहार को देख लीजिए। और आप सभी जानते हैं कि बिहार की राजधानी पटना है। और आपको बता दूं कि यहाँ अगर आप देखें तो यहाँ विधानसभा में 243 सीटें हैं, विधान परिषद भी है 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 16 सीटें हैं, लोकसभा में 40 सीटें हैं। और आप देखेंगे बिहार की सीमा नेपाल से लगती है, उत्तर प्रदेश से भी लगती है, आप देखिए झारखंड से भी लगती है और पश्चिम बंगाल से भी लगती है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। तो आपको बता दूँ कि जो आपकी सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगी प्रतियोगिता परीक्षा रविवार दिनांक 8/5/2022 को एकल बैठक में 12 से देखिए 12 से ये शुरू होगी और 2 बजे तक चलेगी। बिहार राज्य के 38 जिलों में दस सौ तिरासी परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। यानी कि कहने का मतलब सीधा सा है कि जो सड़सठवीं आपकी संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा है ना, ये 8 मई 2022 को की जाएगी और एक ही पाली में आप देखेंगे 12 से 2 बजे तक रहेगा और 48 जिलों के एक हज़ार तिरासी परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। और इस परीक्षा के प्रश्न पत्र वस्तुनिष्ठ होते हैं। आप सभी जानते हैं कि आपके पास विकल्प रहता है और आप लोग उनमें से चुनकर भरते हैं, आप लोग गोला लगाते हैं। अभ्यर्थी अपना प्रवेश पत्र आयोग के वेबसाइट पर आप देखें और ये 25/4 से डाउनलोड करेंगे। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा कि 25 तारीख से 25 अप्रैल से आप लोग डाउनलोड कर पाएंगे। एक बात और आपको यहाँ बता देता हूँ, देखिए जब भी आप लोगों को किसी एग्जाम के बारे में जानना है तो उसकी मेन साइट पर, ऑफिशियल साइट पर जाया करिएगा। जैसे आपको यूपीएससी के बारे में जानना है तो यूपीएससी की मेन साइट पर जाइए, उत्तर प्रदेश पीसीएस के बारे में जानना है तो यूपीपीसीएस की मेन साइट पर जाइए, और आप लोगों को mppsc के बारे में जानना है तो mppsc की मेन साइट पर जाया करिएगा। इसमें यह रहता है कि बहुत जल्दी यहाँ सूचना अपडेट होती रहती है, कुछ भी बदलाव होता है, कोई भी सूचना आप लोगों के लिए आती है तुरंत यहाँ अपडेट कर दी जाती है और सही सूचना रहती है इसमें। समझ रहे हैं आप लोग? तो याद रखिए और मुझे लगता है कि आप लोग पढ़ते रहिए, बेहतर तैयारी करते रहिए और मेरी तो यही दुआ है ऊपर वाले से कि आप सभी का सिलेक्शन हो और आप लोग तैयारी करते रहें और बिंदास बने रहें। ठीक है, तो आप 25 अप्रैल से डाउनलोड कर पाएंगे और ये 8 मई को आपका पेपर होगा, तो ये आप लोग ज़रूर याद रखिएगा।